दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस YouTube channel DTH tricks world में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं dd free dish की सेट टॉप बॉक्स में आने वाली एक प्रॉब्लम के बारे में। कई बार हमें टीवी स्क्रीन पे नो सिग्नल दिखाई देता है और सिग्नल का बटन दबाने पर Signal Intensity 21 22 या 60 और signal quality 0 दिखाई देती है। तो आज इस वीडियो में आपको इस प्रॉब्लम को सोल्व करने का सबसे आसान तरीका बताने वाला हूं। तो दोस्तों कंप्लीट जानकारी पाने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखिए। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर लीजिए और आगे भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए अभी हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही दिए घंटी के निशान को दबा के ऑल के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए सबसे पहले आपको जाना अपने सेट टॉप बॉक्स के मेन मेन्यू के अंदर, फिर जाना आपको प्रोग्राम सेटअप के अंदर, इसके बाद में आपको जाना एड प्रोग्राम में और यहाँ पर dd free dish की फ्रीक्वेंसी ऐड करनी है। तो यहाँ पर एल एन फ्रीक्वेंसी रहेगी जीरो सत्तानवे पचास जीरो सत्तानवे पचास, ट्रांस फ्रीक्वेंसी रहेगी ग्यारह पाँच सौ दस, सिंबल रेट रहेगी उनतीस पाँच सौ, पोलैरिटी को चैनल अप डाउन के बटन से वी कर देना है, बाईस के ऑफ डिस्क्यूसियर मोड यहाँ पे फ्री रहेगा। तो देखते हैं दोस्तों ये फ्रीक्वेंसी ऐड करने के बाद में यहाँ पर सिग्नल नहीं आ रहा। तो इस पर सिग्नल लाने के लिए आपको अपने डिश एंटीना के पास में जाना है और डिश को सही से सेट करना है और यहाँ पर सिग्नल लाना है। अब चलते हैं दोस्तों डिश की तरफ और मैं आपको डिश को सही से सेट करके यहाँ पर सिग्नल लाने का सबसे आसान तरीका बता देता हूँ। दोस्तों मैं डिश की तरफ आ चुका हूँ। डिश सेट करने से पहले आपको अपने डिश पे लगी हुई एल एन बी का स्क्यू एंगल सही करना है। तो dd free dish के लिए एल एन बी का स्क्यू एंगल रहता है माइनस पच्चीस, तो आपको एल एन बी को इस तरीके से घुमा देना है। इस तरीके से पोजीशन रखेंगे एल एन बी की, तभी आपको सिग्नल सही से मिल पाएगा। अब देखिए दोस्तों मैंने अपना set top box MINI LED TV में कनेक्ट किया हुआ है और आप देखते हैं यहाँ पर सिग्नल नहीं आ रहा। इस पर सिग्नल लाने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने डिश के पीछे खड़े होना है और ध्यान दीजिए दोस्तों इस तरफ है ईस्ट साइड और आपको डिश को हल्का सा राइट हैंड साइड में घुमा के हल्का हल्का अप डाउन और हल्का हल्का लेफ्ट राइट करता रहना है और जहां पर सबसे ज्यादा सिग्नल मिल जाए वहीं पे आपको डिश को टाइट कर देना। तो आपको डिश को राइट हैंड साइड में घुमाना है और आपको अपनी डिश को हल्का हल्का अप डाउन और हल्का हल्का लेफ्ट राइट करते रहना है। आपको अपनी डिश को इसी तरीके से एडजस्ट करते रहना है ताकि आपको अपने सेट टॉप बॉक्स में सिग्नल मिल सके और जहाँ पे आपको सिग्नल मिल जाए वहीं पर आपको अपनी डिश को टाइट कर देना है। यहाँ पर दोस्तों मुझे सिग्नल मिलना शुरू हो चुके हैं। मैं यहाँ पर डिश को थोड़ा सा एडजस्ट करके यहाँ पर सिग्नल बढ़ाने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पर कुछ इसी तरीके से आपको भी अपने डिश को एडजस्ट करना है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा सिग्नल मिल जाए वहीं पे आपको डिश को टाइट कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों मुझे सिग्नल मिल चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पर signal quality 84% तक जा रही है। तो यहाँ पर दोस्तों जो हमारी डिश है वो बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो चुकी है। अब आपको मैं यहाँ पर डिश की पोजीशन दिखा देता हूँ। तो दोस्तों इसी तरीके से आपको भी अपनी डिश को सेट करना है और ध्यान दीजिए आपको एल एन बी का स्क्यू एंगल इसी तरीके से रखना होगा, तभी आपको dd free dish के सिग्नल सही से मिल पाएंगे। अगर आप एल एन बी का स्क्यू एंगल सही नहीं रखेंगे तो आपको सिग्नल नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों जो हमारे डिश है वो dd free dish पे सेट हो चुकी है और एक बार फिर से मैं आपको यहाँ पर सिग्नल दिखा देता हूँ। तो देखते हैं यहाँ पर सिग्नल बहुत ही अच्छा आ रहा है। अब चलते हैं दोस्तों टीवी की तरफ और मैं आपको इसके आगे का प्रोसेस दिखा देता हूँ। दोस्तों अब मैं टीवी की तरफ आ चुका हूं और अब आप यहां पर सिग्नल देखते हैं, signal quality 84% तक जा रही है। अब आपको अपने सेट टॉप बॉक्स के मेन मेन्यू के अंदर जाना है, फिर जाना आपको एडिट प्रोग्राम में, इसके बाद में यहाँ पे डिलीट ऑल कर देना है। इससे आपके सेट टॉप बॉक्स मौजूद सभी पुराने चैनल डिलीट हो जाएंगे। इसके बाद वापस मेन्यू में जाना है, फिर जाना प्रोग्राम सेटअप के अंदर और फिर जाना आपको ऑटो स्कैन के अंदर और यहाँ पर एल एन फ्रिक्वेंसी डालनी है जीरो सत्तानवे पचास जीरो सत्तानवे पचास और रिमोट से ओके का बटन दबा देना है।
इसके बाद में आपका सेट टॉप बॉक्स यहाँ पर स्कैन होना चालू हो जाएगा और इसमें dd free dish के चैनल आने लग जाएंगे। तो देखते हैं यहाँ पर मेरा सेट टॉप बॉक्स स्कैन हो रहा है। मैंने यहाँ पर वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर दिया ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। स्कैनिंग कंप्लीट होते ही 145 टीवी के और 40 रेडियो के चैनल मिल जाएंगे। अब ये चैनल लिस्ट आपको मैं दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर साइड में मैंने वीडियो का कुछ पार्ट ब्लर किया ताकि कॉपीराइट इशू ना हो। बाकी आप देखते हैं बैकग्राउंड में चैनल अच्छी तरीके से चल रहे हैं और आपके पास में सभी चैनल यहाँ पे अच्छी तरीके से चलेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको dd free dish की आज की MPEG-2 Set Top Box की चैनल लिस्ट दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप साइड में चैनलों के नाम देखते हैं, जो चैनल आज की डेट में dd free dish पे अवेलेबल है उन सभी चैनलों के नाम आपको इस लिस्ट में देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों ध्यान दीजिए, जो channel currently dd free dish पे अवेलेबल होगा वही चैनल आपके सेट टॉप बॉक्स में स्कैन करने पर आएगा। तो यहाँ पर आपको आज की डेट में 145 टीवी के चैनल देखने को मिल जाते हैं। तो देखते हैं दोस्तों, मैंने आपको इस वीडियो में dd free dish के सेट टॉप बॉक्स में आने वाली नो सिग्नल और Signal Intensity 21, 22 या 60 और signal quality 0 की प्रॉब्लम को सोल्व करने का सबसे आसान तरीका बता दिया है। अब दोस्तों अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो इस वीडियो को आप लाइक कर लीजिए और इसे अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर भी कर दीजिए। और आगे भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए अभी हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए घंटी के निशान को दबा के ऑल के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। अब मिलते हैं दोस्तों अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।